Hello future teachers, welcome to our channel Become Teacher. आज का सेशन आप लोगों के लिए Bihar D.El.Ed एडमिशन से रिलेटेड है, जो कि अभी काउंसलिंग की प्रक्रिया के लिए फॉर्म अभी चल रहा है। तो बहुत बच्चे इसमें क्या है कि जो भी कॉलेज चुन रहे हैं, प्रेफरेंस दे रहे हैं, उसमें वो कंफ्यूज वगैरह हो रहे हैं, है ना, किस बात को लेकर कि मार्क्स कैसे हैं, कौन सा कॉलेज भरे ना भरे, है ना। तो उसमें एक कन्फ्यूजन ये भी है कि फ़ीस वगैरह का, कि क्या फ़ीस लगेगा, है ना, कितने फ़ीस तक हमारा गवर्नमेंट कॉलेज से कंप्लीट हो जाता है डीएलएड और कितने फ़ीस पे private College में जाता है, है ना। जिन बच्चों का थोड़ा कम नंबर है वो टेंशन में होंगे कि ज़्यादा फ़ीस लगेगा हमको और हमारी जो पढ़ाई है वो ज़्यादा फ़ीस में हो गई। लेकिन इसमें बहुत बारीकी से अगर बात को समझा जाए तो ऐसा नहीं है कि आपको जब कम नंबर है या private College मिल रहा है तो आपको सोचने वाली ज़्यादा बात है कि आप घाटे में हो, ठीक है। कौन से स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे ध्यान देंगे कि गवर्नमेंट कॉलेज की जो फ़ीस है लगभग आपका दस हज़ार से बीस हज़ार तक के बीच में होता है, ठीक है। तो यानी कि हम यहाँ पे लिख सकते हैं दस हज़ार से लेकर के <coughs> बीस हज़ार तक, ठीक है। और कुछ एस सी एस टी दिव्यांग कैंडिडेट्स का इससे भी कम हो जाता है, दस से भी कम चला जाता है, है ना, उनकी फ़ीस। लेकिन अगर अप्रोक्स की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस आपकी इतनी ही है, इसके इधर उधर थोड़ा सा हो सकता है या इतने में आ सकता है। अब यहाँ पे private College की फ़ीस वहीं पे बात जब आती है तो चला जाता है कि वन लाख से लेकर के, ठीक है, डेढ़ लाख तक, ठीक है, डेढ़ लाख तक। अब यहाँ पे बात करते हैं कि बहुत लोग हैं कि कहेंगे कम नंबर है, हमको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलेगा तो हमारी फ़ीस बहुत ज़्यादा लगेगी। तो इस पे समझने वाली बात है, ठीक है, कि आपको क्या करना है। जब आप काउंसलिंग करते हो तो सबसे बड़ी बात है कि आ, आप देखते हो कि हमारे एरिया में गवर्नमेंट कॉलेज डीएलएड के डायरेक्ट कॉलेज कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो गवर्नमेंट कॉलेज जब आप देखते हो तो ठीक है, अगर आपका मार्क्स अच्छा है, है ना, अगर आपका मार्क्स अच्छा है और आपने गवर्नमेंट कॉलेज को चुना है और आपके एरिया में है, तब आपके लिए बहुत सही है। लेकिन जिन लोगों का मार्क्स कम है, ठीक है, क्या है, मार्क्स कम है, और साथ ही साथ अगर इस मार्क्स लो के साथ आपके एरिया में गवर्नमेंट कॉलेज एक भी नहीं है, ठीक है, और आप फिर भी मतलब बहुत टेंशन में हैं कि हमको प्राइवेट मिलेगा, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है कि जो लोग गवर्नमेंट ले रहे हैं उनका कम में हो जाएगा, क्योंकि बहुत लोग इसकी फ़ीस पे ध्यान देते हैं कि दस हज़ार से बीस हज़ार में मेरा खर्चा हो जाएगा कंप्लीट। तो क्या कंप्लीट हो जाएगा? कब होगा? जब उनके एरिया में कॉलेज रहेगा। जब उनके एरिया में ये कॉलेज नहीं रहेगा, यानी कि बहुत दूर रहता है, बहुत लोग बहुत दूरी पे भी एडमिशन ले लेते हैं, है ना, ये सोच करके कि आ, हम एडमिशन ले लेंगे बस हो गया, कभी आएंगे कभी जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आप पढ़ाई कर रहे हो तो आपको प्रॉपर तरीके से पढ़ाई करनी है, है ना, आना जाना है, साथ में जो भी पढ़ाई है उसको ध्यान में रखना है ताकि CTET वगैरह में आपकी हेल्प मिल सके। तो जो भी कोर्स कर रहे हो उसको प्रॉपर तरीके से करेंगे। तो उसमें क्या होता है कि आप वहाँ पे रह के करोगे, जो भी इच्छुक लोग हैं रह के करोगे तो हॉस्टल वगैरह के कॉस्ट जो होते हैं, किराया वगैरह के कॉस्ट जो होते हैं, जो भी कॉस्ट आता है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, क्योंकि आपके घर से वो कॉलेज दूर है। आप आना जाना भी करोगे, है ना, <coughs> घर भी आओ जाओगे, और उसके बाद आपका जो वहाँ रहने खाने का खर्चा है वो अलग। तो क्या होता है कि बाद में जब हम पता चलता है कि कॉस्ट धीरे धीरे हमारा बढ़ गया, भले हम गवर्नमेंट कॉलेज से कर रहे हैं लेकिन हमारा उतना खर्चा बैठ गया। और अगर आपका नंबर कम है लेकिन private College कोई है पास में, और अगर आपको वो अलॉट हो जा रहा है काउंसलिंग करने पे ढंग से, तो आपको कॉलेज में private College लेने में कोई नुकसान नहीं है, आप ले सकते हो, क्योंकि आपको ये फ़ीस तो लग जाएगी लेकिन आपको जो दो साल में आना जाना हुआ, पढ़ने का खर्चा हुआ, वो कम लगेगा, है ना। तो ये कॉस्ट और ये कॉस्ट लगभग अंत समय पर जा कर के बराबर या थोड़ा सा माइनर फ़र्क में हो जाता है, है ना। जिनके घर से गवर्नमेंट दूर है और प्राइवेट नज़दीक है, वो क्या करेंगे कि ज़रूरी नहीं कि गवर्नमेंट के लिए मरेंगे, है ना। आप क्या कर सकते हो कि प्राइवेट कॉलेजेस को भी चुन सकते हैं, और ये बुद्धिमानी होगी कि आप कम कॉल कम मार्क्स पे भी private College आपको मिल सकता है अच्छा, और आपका डीएलएड कोर्स इस साल हो सकता है, इस साल आप रजिस्टर कर सकते हो, ठीक है। तो ये अप्रॉक्स एक वैल्यू था, है ना, जो कि मुझे बताना था आप लोगों से फ़ीस को लेकर के, क्योंकि एक कॉलेज में एक फ़ीस पूरा यहाँ पे फिक्स नहीं होता है, सभी कॉलेज का फ़ीस अलग-अलग है, है ना। तो इसीलिए अप्रॉक्स एक रेंज बताया है मैंने, ठीक है। अब यहाँ पे बात होती है कि कुछ लोगों के मन में ये डाउट रहता है कि private College से करें तो क्या हमारी मान्यता सही रहेगी या सरकारी से रुक जाएं। तो देखिए, प्राइवेट करेंगे या फिर गवर्नमेंट कॉलेज से करेंगे, दोनों का मान्यता जो है वो सेम है, है ना। आपको दोनों की डिग्री वही मिलेगी, है ना, दोनों की डिग्री वही मिलेगी, तो आपको कोई यहाँ पे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, आप दोनों कॉलेज से कर सकते हो। बस इसी में बुद्धिमानी है कि अगर आपके एरिया से कॉलेज गवर्नमेंट दूर है तो क्या फ़ायदा करके, है ना। और अगर मार्क्स कम है और ये पछतावा पछतावा हो रहा है कि गवर्नमेंट नहीं मिलेगा, तो गवर्नमेंट अगर आपके घर से दूर है तो उसको ज़्यादा बुद्धिमानी भी नहीं होती है लेने के लिए। हाँ, जिनके एरिया में गवर्नमेंट कॉलेज है उनका मार्क्स अच्छा है तो उनके लिए ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है, लेकिन जिनका कम मार्क्स है और उनके एरिया में कॉलेज भी नहीं है गवर्नमेंट, तो उनको खासा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये बात मुझे लगता है कि समझ गए होंगे आप लोग। और ऊपर से अगर बहुत लोगों का ये भी होता है डाउट कि private College है तो आ, क्या ज़्यादा परेशानी होगी? तो ऐसा कुछ नहीं होता है, private College से ज़्यादा परेशानी नहीं होती। हालांकि गवर्नमेंट वगैरह में फॉर्म वगैरह के चार्जेस के आपको कम सोचने पड़ते हैं, प्राइवेट में थोड़ा सा इसका कॉस्ट आपको वैरी करता है, ठीक है। तो ये भी मुझे जानकारी आप लोगों को देनी है। इसके बाद कुछ लोगों का ये भी एक प्रश्न आया हुआ है कि क्लास करना है नहीं करना है। तो मेरा जो ये आप लोगों के लिए पर्सनल एक ओपिनियन है कि क्लास ज़रूर करें, है ना। क्लास को कभी स्किप नहीं करें, इसलिए नहीं करें कि इसके बाद सिर्फ आपको डीएलएड ही नहीं करना है, इसके बाद आपको टेट्स की परीक्षाएं देनी है, यानी TET, जो भी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है विभिन्न राज्यों का, या फिर सेंटर का CTET, ठीक है। अब जो भी परीक्षाएं, जो भी आपका जॉब लगेगा, ये एलिजिबिलिटी टेस्ट के बाद ही लगेगा, है ना। CTET ज़रूरी नहीं है, हर राज्य के अपने टेस्ट्स होते हैं या फिर अपनी परीक्षाएं होती हैं। तो जब तक आप पढ़ोगे नहीं तब तक आपके बहुत सारे जो सेक्टर है वो अधूरे रहते हैं। तो क्लास ज़रूर करें जब आप इतना पैसा लगा रहे हैं, या फिर अगर आपको अपॉर्चुनिटी मिली है तो आप लोग क्लास को ज़रूर अटेंड करें, ये बहुत फ़ायदेमंद रहेगा, ठीक है। भले थोड़ा सा कठिनाई हो, थोड़ा कम क्लास करें, लेकिन क्लास ज़रूर करें। घर पे बैठ के ये सब पढ़ाई नहीं करें, है ना। अब इसके बाद आती है कि जब हम क्लास वगैरह का एक, ये बहुत लोगों का क्वेश्चन था इसलिए मैंने बता दिया। उसके बाद है कि कुछ सीएलसी और एसएलसी के लिए कन्फ्यूज़न है। देखिए, एसएलसी जो होता है वो स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट है और सीएलसी कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट है। ये दोनों क्या होता है कि अगर स्कूल छोड़ते हैं एसएलसी मिलता है और कॉलेज छोड़ते हैं सीएलसी मिलता है। कभी कभार क्या होता है कि कोई कोई कॉलेज एसएलसी को जमा लेकर के एडमिशन आपका ट्वेल्थ में, ये टेंथ वाला और मान लो ये ट्वेल्थ वाला, तो ये ले लेता है। तो जब आपने एसएलसी इसको दे दिया तो ये दोबारा आपको देगा नहीं, आपको ये अपना सीएलसी देगा। तो जो आपके पास है उसी को आपको जमा कर देना है, यानी कि जब अगर आपके पास सीएलसी है तो आप सीएलसी जमा करेंगे, है ना। भले डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट तो दोनों का जिक्र है, लेकिन हमारे पास नहीं है तो हम सीएलसी को जमा करेंगे, दोनों है तब दोनों को जमा कर लेंगे। लेकिन मोस्टली लोगों के पास सीएलसी मिल जाएगा, सीएलसी को ही जमा कर लेंगे, है ना। दोनों है तो दोनों को जमा कर देंगे। इसके बाद कुछ है लोग कि माइग्रेशन भी जमा करना पड़ेगा। तो देखिए, माइग्रेशन जो होता है वो आपको यूनिवर्सिटी वगैरह से जो चेंज होता है उसके लिए होता है, यूनिवर्सिटी का चेंजेस के लिए माइग्रेशन का यूज़ होता है। तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे आयोग ने कोई जिक्र किया है माइग्रेशन का, है ना। तो आपको <coughs> माइग्रेशन देने की ज़रूरत है। हाँ, जो लोग ग्रेजुएशन में है चाहे तो दे सकते हैं वो अपना माइग्रेशन सर्टिफिकेट, लेकिन आपको सीएलसी जो है ट्वेल्थ का ज़रूर रखना होगा निकलवा के, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अब ये जो है डाउट्स आप लोगों के द्वारा पूछी गई थी जो मैंने बता दिया है। अगर आपके मन में अब भी कोई डाउट्स है, ठीक है, तो उसको ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं, है ना, जिसको हम आकर के आपको समझा सकते हैं। साथ ही साथ जो भी Bihar D.El.Ed या फिर बिहार बीएड की 2023 के लिए एंट्रेंस की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे क्लास जो है वो शुरू हो चुके हैं, है ना। डीएलएड बीएड की क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, तो आप लोग हमारे चैनल पे अभी तक नए होंगे सब्सक्राइब कर लेंगे और अपनी क्लासेस को शुरू कर लेंगे, है ना। फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको टेलीग्राम चैनल पे हम लोग free of cost PDF material भी अवेलेबल करा देते हैं, तो आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे यहाँ से तैयारी कर सकते हैं। बहुत बच्चों को इस बार कॉलेज मिला है Bihar D.El.Ed में, सॉरी बिहार बीएड में, है ना, और डीएलएड के लिए अभी काउंसलिंग का प्रोसेस चल रहा है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care all of you.